औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Government degree and PG college की तमाम तालिबात का हम इस यूट्यूब चैनल में इस्तकबाल करते हैं। फ़र्स्ट सेमेस्टर की फ़ीस पे करने की डेट आ चुकी है, लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि चूँकि ये तमाम की तमाम तालिबात पहली बार फ़ीस पे करेंगी तो बहुत सारी मालूमात से वो वाकिफ़ नहीं होती हैं। आज इस वीडियो के ज़रिए से हम ये बताने की कोशिश करेंगे कि हमें फ़ीस पे करने के टाइम पे किन किन मराहिल से गुज़रना है। अज़ीज़ तालिबात, सबसे पहले तो आपको इस बात का इल्म होना चाहिए कि हमें एग्ज़ाम की कितनी फ़ीस पे करनी है, फ़ीस कर, पे करने की तारीख़ क्या है, फ़ीस पे कैसे होगी, हमें कॉलेज में आकर के पे करना है या हमें ऑनलाइन में आकर के पे करना है या मी सेवा से जाके पे करना है, हमें इसकी मालूमात होनी चाहिए। बहुत सारी तालिबात को शकूक व शुबहात होते हैं, तो उन तमाम चीज़ों को आज हम इस वीडियो के ज़रिए से क्लियर करने की कोशिश करेंगे। क्योंकि पहली बार तालिबात इस इम्तिहान में शरीक हो रही हैं तो उन्हें इन तमाम चीज़ों की मालूमात होना ज़रूरी है। सबसे पहले तो हमें इस बात का इल्म होना चाहिए कि हम सेमेस्टर वन साल अव्वल के इम्तिहान में शरीक होने जा रहे हैं। हमारा नाम क्या है, हमारा रोल नंबर क्या है और हमें फ़ीस पे करने का क्या तरीक़ा है। तो आइए हम बताते हैं कि जो भी तालिबात हैं जिन्होंने इस साल जो है दाखिला लिया है, उन तमाम को रेगुलर की फ़ीस पे करना है। अगर आपने फ़ीस पे नहीं किया तो आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। एडमिशन को बरकरार रखने के लिए तमाम तालिबात को फ़ीस पे करना ज़रूरी है। आपने फ़ीस पे कर दिया लेकिन इम्तिहान नहीं दे सके तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगर आपने फ़ीस पे नहीं किया तो आपका दाखिला वहीं से मनसूख हो जाएगा, आपका एडमिशन बरकरार नहीं रहेगा। अज़ीज़ तालिबात, हमें ये फ़ीस लिंक के ज़रिए से पे करना है। जिन लोगों ने कॉलेज की फ़ीस पे की है उसी लिंक पे जा कर के हमें इम्तिहान की फ़ीस पे करना है।
फ़ीस पे करने के बाद जो हमको स्लिप मिलेगी इम्तिहान फ़ीस की, उसे हमें कॉलेज के ऑफिस में सबमिट करना है। उसकी दो कापियाँ बनानी ज़रूरी है ताकि एक आप पे कर दें, सबमिट कर दें ऑफिस में, दूसरी आपके पास मौजूद रहे। फ़ीस की स्लिप सबमिट करने के वक्त इस बात का ख्याल रखें कि आप अपना नाम, रोल नंबर, मोबाइल नंबर, तमाम चीज़ों का इंतराज आप रजिस्टर में करें, नहीं तो ऑफिस वालों की छोटी सी गलती से आपने फ़ीस पे कर दिया लेकिन आपका हॉल टिकट नहीं आएगा। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि आप अपने पास उसकी प्रूफ रखें और स्लिप सबमिट करने के वक्त रजिस्टर में अपना इंतराज करवाएं। इसके साथ मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि अगर इम्तिहान की डेट की सम, आ, मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि अगर आपने वक्त मुकर्ररा पे जो तारीख़ मुतय्यन है उसके बाद फ़ीस पे करना चाहा तो कोई भी फ़ीस जमा नहीं होगी, कोई भी फ़ीस पे नहीं हो पाएगी। इस सूरत में आप इम्तिहान देने से महरूम रह जाएंगे। तो ये छोटी सी मालूमात थी। आपको अपना रोल नंबर मालूम करना है। रोल नंबर कैसे मालूम होगा उसको हम दूसरी वीडियो में कल इंशाअल्लाह बताएंगे। अब हमें किस कोर्स में कौन कौन सी फ़ीस पे करनी है, कितनी फ़ीस पे करनी है, इसकी मालूमात हम आपको देने के लिए जा रहे हैं। तालिबात, हम देख रहे हैं कि यूनिवर्सिटी का ये notification 2 फरवरी 2022 को आया है और ये notification इस बात की निशानदेही करता है कि BA, BSc, BCom, BBA के रेगुलर स्टूडेंट इस इम्तिहान में शरीक हो सकते हैं। हम देख रहे हैं इस चार्ट के ज़रिए से कि बग़ैर किसी लेट फ़ीस के 9/2/2022 तक हम फ़ीस दाखिल कर सकते हैं। इस नोटिस को देखने के बाद बहुत सारे तालिबात गलत फहमी का शिकार होंगी। तो यहाँ पर जो दिया जाएगा फॉर स्टूडेंट दिख रहा होगा आपको कर्सर के ज़रिए से, तो इसी को हमें फॉलो करना है। ये कॉलेज वालों के लिए होता है फॉर कॉलेज। आपको सिर्फ 9 फरवरी 2022 तक बगैर किसी लेट फीस के फ़ीस पे करना है। दो सौ रुपये लेट पेमेंट के साथ 11 फरवरी और 12 फरवरी को आप फ़ीस पे कर सकते हैं। पाँच सौ रुपये लेट फीस के साथ 15 फरवरी 2022 और 16 फरवरी 2022 को आप फ़ीस पे कर सकते हैं।
दो हज़ार रुपये लेट पेमेंट के साथ 18 फरवरी 2022 और 19 फरवरी 2022 को आप फ़ीस पे कर सकते हैं और पाँच हज़ार रुपये लेट पेमेंट के साथ आप 21 फरवरी 2022 तक आप फ़ीस पे कर सकते हैं। तो तालिबात हमने देखा कि ये मालूमात है फ़ीस पे करने की, तो आप बने रहिए। हमें ये भी मालूम करना है कि हमारा इम्तिहान कब होगा। बहुत सारी तालिबात आधी अधूरी मालूमात लेकर के वीडियो से बाहर हो जाते हैं, तो मेरी उनसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को पूरा देखें ताकि किसी भी गलत फहमी का शिकार ना हो। अज़ीज़ तालिबात, हम यहाँ पर देख रहे हैं नोट दिया हुआ है, tentative examination will be commenced on or after तेईस फरवरी 2022, यानी कि हमारा जो एग्ज़ाम है उसकी टेंटेटिव डेट तेईस फरवरी 2022 है, यानी तेईस फरवरी 2022 से हमारे इम्तिहान के होने के चांसेस हैं। अज़ीज़ तालिबात, हमने देखा कि हमें उन सारी तारीख या डेट की मालूमात हो गई कि हमें किस किस डेट में हम आ, आ, क्या कहते हैं विथआउट लेट फ़ीस पे कर सकते हैं, किन किन तारीख में हम दो सौ रुपये के साथ लेट फ़ीस पे कर सकते हैं, किन तारीख़ों में हम पाँच सौ रुपये के साथ फ़ीस पे कर सकते हैं, किन तारीख़ों में हम दो हज़ार रुपये के साथ लेट पेमेंट के साथ फ़ीस पे कर सकते हैं और किन तारीख़ों में पाँच हज़ार रुपये के साथ हम लेट फ़ीस पे कर सकते हैं। ये थी अभी तक तारीख़ की मालूमात, डेट की मालूमात। अज़ीज़ तालिबात, अब आइए हम देखते हैं कि हमें कितनी फ़ीस पे करना है। तो हम देख रहे हैं BA की तमाम तालिबात को जो फ़ीस पे करना है, आल पेपर्स की फ़ीस है ग्यारह सौ पचास रुपये, मेमो के लिए सौ रुपये उसी में और ऐड कर लेना है, बायोमेट्रिक अटेंडेंस की सौ रुपये पे करना है, प्रोसेसिंग फ़ी यानी पहली बार जो आप फ़ीस पे करेंगे उसमें दो सौ रुपये आपको और ऐड करना है। और ऐसी तालिबात जो किसी दूसरे अदर यूनिवर्सिटी या दूसरे बोर्ड से या किसी दूसरे स्टेट से आए हैं उनको माइग्रेशन की फ़ीस एक सौ पचहत्तर रुपये और ऐड कर लेना है। जो तालिबात तेलंगाना से ताल्लुक़ रखती हैं, जिन्होंने इंटर तेलंगाना से किया है, उनको एक सौ पचहत्तर रुपये की फ़ीस नहीं पे करनी है, सिर्फ ग्यारह सौ पचास, सौ रुपये, सौ रुपये और दो सौ रुपये टोटल जो अमाउंट बनता है वो हमें पे करना है। इसी तरीके से BCOM और BSC की तालिबात को बारह सौ सत्तर रुपये यानी one thousand two hundred seventy rupees plus memo के लिए हंड्रेड रुपीज़, बायोमेट्रिक अटेंडेंस की हंड्रेड रुपीज़ और processing fees two hundred rupees. और इसी तरह से other state, other board, other university की जो तालिबात हैं उनको एक सौ पचहत्तर रुपये और ऐड कर लेना है। इस तरीके से हमें अपनी फ़ीस को पे करना है।
ऑनलाइन में अगर आपकी ये फ़ीस नहीं बता रही है तो आप ऑफिस में जा कर के इस फ़ीस को अपडेट करा लें, तभी आप फ़ीस पे करें। अज़ीज़ तालिबात, ये थी मालूमात। हमारी ये कोशिश थी कि हम जो है इस हवाले से तमाम तालिबात को बताएं कि हम, हमें करना क्या है, हमें किस तरीक़े से जो है फ़ीस को पे करना है और किस तरीक़े से हमें स्लिप को, फ़ीस की जो स्लिप है, फ़ीस की जो रसीद है, ऑफिस में सबमिट करना है। मैं समझता हूँ कि इन तमाम बातों से आपको वाकफ़ियत हो गई होगी। एक ज़रूरी मालूमात ये है कि कल की वीडियो में हम आपको आपके रोल नंबर्स बताएंगे कि किस तालिबा का कौन सा रोल नंबर है। तो बहरहाल मेरी ये दरख्वास्त है आप सबसे कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरह की जो मालूमात हैं वो पूरी हो जाएं। Government degree and PG college Husaini Alam में फ़र्स्ट ईयर की 821 तालिबात का इस साल दाखिला अमल में आया है। मैं चाहता हूं कि 821 तालिबात इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि उन्हें फ़ीस के पे करने में और इस पहले सेमेस्टर के एग्ज़ाम में किसी की तरह की कोई दुश्वारी न हो। बहरहाल बेहद शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि ये मालूमात आपके लिए फ़ायदेमंद है।